Guys welcome back to another video of koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में। एंड गाइस pi network को लेके बहुत सारे लिटरली बहुत सारी खुशखबरी और बहुत सारे एक्साइटिंग अपडेट्स आ चुके हैं जो आज हम इस वाली वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों आपने जितना pi network के बारे में सोचा था pi network उससे भी कहीं ज़्यादा आगे निकल चुका है और अभी के टाइम में केवाईसी को लेकर आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। pi network ने एज अ सारे सोल्यूशन निकाल चुका है। pi वॉलेट को लेकर बहुत तगड़ी इंफॉर्मेशन आ चुकी है, वेब 3.0 को लेके, ब्लॉकचेन्स को लेके, एनएफटीज को लेके और ओपन मैनेट कब आप सभी को देखने को मिलने वाला है और pi network का क्या प्राइस होने वाला है, सारे के सारे अपडेट्स आज के इस वाली वीडियो के अंदर आप सभी को देखने को मिलेंगे। और भी ऐसे बहुत सारे अपडेट्स है जो हाईलाइट्स के अंदर कवर नहीं किए जा सकते, जो वीडियो के आपको बीच में या एंडिंग में देखने को मिलेगा। सो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर लें अपकमिंग अपडेट्स के लिए। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड गाइस चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट अपडेट आ चुका है वो केवाईसी को लेके आ चुका है और यहाँ पे बताया जा रहा है be sure to pay attention to the KYC verification notice the next time you will mine. तो यहाँ पे एज अ श्योरिटी मिल रही है एज अ केवाईसी वेरिफिकेशन को लेके। अभी के टाइम में बहुत सारे नोटिफिकेशंस आ चुकी है कि किस तरीके से आप एज अ केवाईसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। नया अपडेट आप सभी के एज अ स्मार्टफोन में देखने को मिल चुका है और उसके साथ बताया जा रहा है the KYC invitation is randomly selected. और यहाँ पे जो केवाईसी इनविटेशन है ऐसा नहीं है कि फिक्स किया जा रहा है कि इसको पहले मिलेगा या इसको पहले मिलेगा, यहाँ पे रैंडमली हो रहा है, चाहे वो नए पाइनियर्स ज्वाइन किए हो छः महीने पहले, तीन महीने पहले या आज ज्वाइन किया हो, या कुछ पाइनियर्स ऐसे भी होंगे जो सालों से ज्वाइन कर चुके हैं। तो यहाँ पे रैंडमली किसी को भी सिलेक्ट किया जा सकता है इन्विटेशन, वो भी केवाईसी के लिए। और बताया जा रहा है it is the generally statistical random and fair. और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप सभी को देखने को मिलेगा कि जो पुराने थे उनका एज अ लेट होगा, जो नए हैं उनका जल्दी होगा, ऐसा नहीं है। हर टाइप के एज अ सिचुएशन में देखा जाएगा, आप सभी के साथ कोई भी भेदभाव देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा। जो भी एज अ पहले का अप्लाई किया होगा उसका भी देखेगा और जो अभी का अप्लाई हुआ है उनको भी एज अ सेलेक्ट किया जाएगा उनके एज अ स्टैटिकल बिहेवियर के हिसाब से, ठीक है, आई मीन आप सभी के टाइम के बिहाफ पे। और बताया जा रहा है we hope to see all pioneers KYC soon. और यहाँ बताया जा रहा है सभी पाइनियर्स की केवाईसी बहुत जल्द आप सभी के बीच में होगी और pi network बहुत ही एक्साइटेड है इस चीज़ को लेके। और जो नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है ब्लॉकचेन और चेकलिस्ट को लेके और उसके साथ pi वॉलेट को लेके बताया जा रहा है your Pi wallet will hold all of your Pi once you complete your mainnet checklist. यहाँ पे साफ साफ क्लियर किया गया है जो pi वॉलेट होने वाला है वो जितने भी लोगों ने एज अ होल्ड किया है उन सभी को एज अ बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे जैसे ही मैननेट चेकलिस्ट लाइव होगा। और उसके बाद माइग्रेट On to the mainnet blockchain. जैसे ही आप इसको माइग्रेट करोगे मैनेट ब्लॉकचेन के साथ, और आप सभी को बहुत सारे और बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब ये है जितने लोगों ने pi के कॉइन को माइन किया है, अभी जो करंटली आप सभी के पास कॉइन है उसमें से 25% एज आ आप उसको यूज़ कर सकते हो पाई चैन मॉल के थ्रू, और जो बाकी बचेंगे या आप चाहो तो सारे को स्टोर करके रख सकते हो। और जैसे ही मैनेट लॉन्च होगा उसके बाद आप सभी को एज अ प्रॉपर वैल्यूएशन देखने को वहां पे मिले। इस चलते अपने नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जो कि pi वॉलेट को लेके आ चुका है। यहाँ पे pi के डेवलपर्स जितने भी हैं उन सभी को एक मौका मिल रहा है क्रिएट करने का वॉलेट, और ये जो होने वाला है डी एप्लीकेशंस के थ्रू है, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस के थ्रू। और यहाँ पे आप सभी को ओपन करने के लिए दो मेथड्स दिए जा रहे हैं। पहला होने वाला है फिंगरप्रिंट्स और दूसरा होने वाला है 24 नंबर का पासवर्ड कॉम्बिनेशन। और यहाँ पे आपको इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ के बारे में लिखा गया है, as a non custodial wallet your wallet passphrase is exclusively accessible only to you, recovery of passphrase is currently impossible. तो यहाँ पे जब भी आप इस वॉलेट को क्रिएट करोगे, अपने 24 वर्ड के पासवर्ड को रखोगे, उस सिचुएशन में आपको ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही टफ रखना पड़ेगा कि आप ही उस चीज़ को पहले समझ सको और उस चीज़ को कोई कॉपी ना कर सके और उस चीज़ को आपको किसी को भी शेयर नहीं करना। और बाई चांस आपने जल्दीबाजी में नॉर्मल पासवर्ड रख लिया या आप पासवर्ड लिख के एज अ लॉगिन करके भूल गए और वापस लॉगिन करने की बारी आई, तो उस सिचुएशन में आपको अपना पासवर्ड याद नहीं आ रहा। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि अभी करंटली रिकवरी वापस पॉसिबल नहीं। तो जो भी आप एज अ पासवर्ड रखोगे तो वो आप सभी याद करके रखना, कहीं पर लिख के रख लेना, जिससे कि आप सभी को एज अ हेल्प मिले। और दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट का देखने का मिलेगा, तो आप फिंगरप्रिंट भी एज अ ईजिली कर सकते हो, जिससे कि आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा जहाँ पे एंटर योर प्राइवेट की है, तो यहाँ पे कोई प्राइवेट की होगी तो आप वहाँ पे लिख सकते हो। और ये बहुत ही एज अ इम्पॉर्टेंट भी आप सभी के लिए रहेगा, आप सभी के वॉलेट को एज अ अनलॉक करने के लिए। और यहाँ पे लिखा गया है if you are trying to unlock your personal wallet go back to previous page and use your passphrase to unlock your wallet. अगर आप चाहते हो कि आप अपना पर्सनल वॉलेट को एज अ खोलना चाहते हो तो उस सिचुएशन में आपको बैक जाना है, मतलब कि बैक वाले पेज पे जाना है, जो कि ये वाला पेज है। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको 24 नंबर का जो आपने पासवर्ड रखा है उसको सिंपली यहाँ पे लिखना है और unlock with as a passphrase पे क्लिक करना है, जहाँ पे ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे सबसे एक ज़रूरी चीज़, आपको पासवर्ड बहुत ही ध्यान से रखना है, क्योंकि अगर आप गलती कर दोगे, आई मीन भूल जाते हो, तो उस सिचुएशन में आपकी रिकवरी अभी करंटली नहीं हो पाएगी और पता नहीं फिर कब तक ये दे, तो इसीलिए तरीके से आप इस चीज़ को करना। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है जो कि pi network as a official की तरफ से, जैसा कि आप सभी देखते हो वेरीफाइड अकाउंट है, 2.3 मिलियन फॉलोअर्स भी हैं।
यहाँ पे बात की जा रही है Pi network vision is to build the world's most inclusive peer to peer ecosystem and online experience. और यहाँ पे बताया जा रहा है किस तरीके से pi network डेली बेसिस पे एज अ बढ़ता ही जा रहा है और यहाँ पे हर टाइप के एज अ बार्टर सिस्टम आप सभी को देखने को मिलते हैं और आप सभी पाई चैन मॉल के थ्रू भी प्रोडक्ट्स को ईजिली बाय कर सकते हो और अदर अदर कंट्रीज़ में पाई की सर्विसेज को भी स्टार्ट कर दिया गया है। और पाई जो क्रिप्टो करेंसी है एक फिएट क्रिप्टो करेंसी बनने वाली है जो हर कंट्री के अंदर यूज़ होगी और ये पूरे वर्ल्ड के अंदर चलने वाली है। ओके, अब हम बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कि केवाईसी वेरिफिकेशन को लेकर अपडेट आ चुका है और आप सभी के एज अ एप्लीकेशन के अंदर इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिल चुका होगा। और यहाँ पे एज अ आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो वेरीफाई करनी है आपकी आईडी, और यहाँ पे दो तीन चीज़ें और लिखी हैं जो कि फाइव टू टेन के बीच में है और एक क्वाइट का ऑप्शन है और एक गुड का ऑप्शन है। तो इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट है आप सभी की आईडी। इस चीज़ को आपको अच्छे से वेरीफाई करना है, जो आपका नेम है, जो आपकी डिटेल्स है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स है, उसके बाद ही आपको गो केवाईसी पे जाना है और ये सभी को देखने को मिलेगा और इससे बहुत तेज़ी से केवाईसी कंप्लीट होंगी। और उसके साथ हम चले दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे कोरिया को लेके अपडेट आ चुका है, किस तरीके से कोरिया के अंदर अलग-अलग लोकेशंस के अंदर पाई की अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स को ओपन कर दिया गया है। आप यहाँ पे ध्यान से पढ़ें तो अलग-अलग टाइप की शॉप्स है। जैसा कि मैं यहाँ पे बताऊँ, कहीं पे C Z as a information करके है और उसके साथ यहाँ पे एज अ स्पीकिंग इंस्टीट्यूट करके है। मतलब हर टाइप के कैफ़ेज़ की बात करें, नॉर्मल बार्बर शॉप्स की बात करें तो हर टाइप की। तो बात करने जा रहे हैं तीन कॉमन ऐसी मिस्टेक के बारे में जो आप सभी कर रहे हो, जिसकी वजह से आपकी केवाईसी के अंदर ज़्यादा टाइम जा रहा है और आप सभी की केवाईसी को रोक दिया जा रहा है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब आप केवाईसी फॉर्म भरते हो तो आप सभी को तरीके से सिलेक्ट करना है कि आप कौन सी कंट्री के अंदर रहते हो। गलत कंट्री आपको सेलेक्ट नहीं करनी, आपकी जो कंट्री है उस कंट्री को सेलेक्ट करना है। और दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप सभी को जो वहाँ पे डॉक्यूमेंट बोले जाते हैं, pi network जिन डॉक्यूमेंट को सपोर्ट करता है उन्हीं डॉक्यूमेंट्स को आप सभी को अपलोड करना है। कोई दूसरा आईडी डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे अपलोड नहीं करना। और उसके साथ जो तीसरी चीज़ बताई जा रही है, आप सभी को सारी डिटेल्स एकदम अच्छे से फिल करनी है और उसके साथ कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है, आप सभी की जो डेट ऑफ बर्थ है, आप सभी का जो एज अ नेम है वो एक्यूरेट वहाँ पे होना चाहिए, कोई भी स्पेलिंग में गलती मत करना। और उसके साथ साथ यहाँ पे जो आप सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करोगे उन डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपकी जो डिटेल्स होनी चाहिए प्रॉपर विजिबल होनी चाहिए। जैसे आप अपलोड करोगे तो वहाँ पे जो सिस्टम देखेगा तो वहाँ पे उसको प्रॉपर दिखना चाहिए। और उसके साथ आपकी जो फ़ोटो, पर्सनल फ़ोटो है वो भी आप सभी को अच्छे से एज अ विजिबल वे में अपलोड करनी है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, सिस्टम इन सभी चीज़ों को प्रॉपरली डिटेक्ट नहीं कर पाता, जिसकी वजह से आप सभी की केवाईसी के अंदर टाइम लगता है और आप सभी की एज अ केवाईसी फेल या अंडर प्रोसेस में ही दिखाई देती है मोस्ट ऑफ टाइम। तो आप सभी को इन सभी चीज़ों को प्रॉपरली ध्यान रख
बात करने जा रहे हैं pi network का एज अ ओपन मैनेट आप सभी को देखने को कम मिलेगा और pi network का क्या प्राइस होने वाला है। और इस चीज़ को नाइकोलस जो कि pi network के फाउंडर हैं उन्होंने इस चीज़ को लेकर अपडेट किया है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है आप सभी को कि केवाईसी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है जिसकी वजह से एज अ pi network के मैनेट को रोका जा रहा है। और यहाँ पे आप सभी ने देखा कि आज और कल के अंदर केवाईसी को लेके बहुत ही बेहतरीन अपडेट्स आ चुके हैं जो कि आप सभी के स्मार्टफोन में एप्लीकेशंस के अंदर देखने को मिल चुके हैं। और उसके साथ साथ आप सभी को यहाँ पे एज अ वॉलेट क्रिएशन को लेके भी अपडेट आ चुका है और धीरे धीरे आप सभी की जो केवाईसीज है बहुत फास्ट होंगी और आप सभी को श्योरिटी दी जाती है pi network के द्वारा कि जो मैनेट लॉन्चिंग है वो मोस्ट प्रोबेबली मार्च के दिन जो कि 14 मार्च को 2023 के अंदर आप सभी को देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 28 फरवरी को एज अ एनक्लोज मैनेट जो पीरियड है प्रॉपर फिनिश हो जाएगा और एक तारीख के बाद आपका जो प्रॉपर pi network है एक नए ही फेस में पहुंच जाएगा जो कि फेज़ थ्री उसका स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि अभी जो एनक्लोज्ड मैनेट चल रहा है, ऑनगोइंग हैकथॉन चल रहा है, ये सेकंड फेज़ है जिसके अंदर एप्लीकेशंस को क्रिएट किया जा रहा है और जो थर्ड फेज़ है वही एज अ ओपन मैनेट है। ओके, अब हम बात करते हैं pi network का क्या प्राइस अभी आप सभी को देखने को मिलने वाला है। तो अभी के टाइम में आप सभी हर एक्सचेंजेस पे देखते हो pi network को, बट वो फेक है, बट उनके प्राइजेस अगर आप देखो तो बहुत ही ज़्यादा हाई प्राइजेस हैं, मतलब कि 300 डॉलर, कहीं 500 डॉलर, कहीं आप सभी को 100 डॉलर देखने को मिलता है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट आप सभी को pi network के प्राइजेस देखने को मिलते हैं। बट pi network के जो pi प्रिडिक्शन के हिसाब से जो कैलकुलेशन के बिहाफ पे निकला है वो 40 टू 50 डॉलर के आसपास निकला है, जो मिनिमम pi का प्राइस रहने वाला है 2023 के। एज अ स्टार्टिंग की बात करें जो कि फर्स्ट फेज़ होगा, कहने का मतलब एज अ छः महीने के अंदर आप सभी को 40 से 50 डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा और जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा ये 100 डॉलर को हिट करेगा, फिर 200, फिर 300, ऐसे करते करते pi का प्राइस इंक्रीज होता रहेगा। सो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।